कि नमस्कार यह जो मैसेज है मैं दादार नगर हवेली हमारा जो प्रांथ है उसके वासियों को और पूरे देज वासियों को एक्ष्कुरी देना चाहता हूं आज कल जो वैक्सिन अव्यान चल रहा है सरगार की तरफ से तो जो लोग वैक्सिन करने का इच्छुक है वो लोग जाके वैक्सिन लगा रहे हैं उनके लिए जिनके मन बन चुके हैं वो तो वैक्सिन लगाने जाएं और वो जाने ही चाहिए पर जो वैक्सिन नहीं लगाना उनके लिए message है बहुत से लोग ऐसे हैं जो इस समय ready नहीं हुए है mentally वेक्सिन लगाने के लिए तो उनके उपर जब कुछ अधिकारी लोग वेक्सिन लगाने के लिए या अधिकारियों के नीचे के लोग जब जाते हैं नगर पालिका से तो कहीं ना कहीं message सुनने में हमारे पास लोग आए कि compulsory का बोलते हैं कि compulsory होगा नहीं तो दुकान बंध हो जाएगा दुकान सील कर दिया जाएगा ऐसे लोग हमारे पास आए तो यह message लेकर कि हम हमारे माननीय करेक्टर के पास गए और हमारे SP साब भी वहां पर आये थे हमारे परदेश के तो उन्होंने हमें साब बताया और पुरा आस्वाशन दिया कि बिल्कुल भी कमपल सरी नहीं है यह स्वेचिक चीज है जिसको लगाना है वो लगाए और अगर कोई भी प्रेशर दबाव बना रहा है तो एकदम गलत है और हम अटकले हैं तो हमारा परशाशन पूरी कोशिश कर रहा है अच्छे चाहदिकारी के उनके दिमाग से वह निकला जाए पर उनका जब तक भैन ही निकला है और आप उनको वैक्सिन के लिए जबरतस्ति करने लगेंगे तो भाई साब उनको साइकलोजिकल तकलीफ हो जाएग और हमारे कलेक्टर साब और SP साब के सानिमदे में जब हम गए तो कलेक्टर साब ने साब आसवाशन दिया कि ऐसा कंपलसरी नहीं है आप Government of India Ministry की वैबसाइट पर भी जाके देखेंगे तो साब लिखा है कि वैक्सिन वॉलन्टरी है मेंडिटरी नहीं है तो ये मैसेज शिर करके प्रिंट निकाल करके उनको दिखाएं कि सर ऐसा कोई भी कंपल्शन नहीं हम जब रेडी हो जाएंगे हम डेफिनेटी लग जाएंगे ठीक है तो छोड़ा सा मैसेज में आप सब लोगों को दिना चाहता था ये मैसेज अच्छे सही लोगों तक कहुंचे और यहीं उम आधिकारियों से मिल सकते हैं और किसी पी तरीके का जोर ना खुद पर करने की जोगों दोते और मैं परशाशनिक लोगों से भी परिक्षट करूंगा कि उनकी मिसन्डेस्टेंग्शन के लिए उनका भैदूर किया जाए तथ्यों से प्यार से समझा के कांसलिंग करके हैं यह बना वह सही रस्ता रहता है कि यह तो सब को मेरा नमस्कार और यह मैसेज जो भी डिजर्विंग लोग है उन तक महुंचा है जाए नमस्कार करें